एट कह क्या रहा है, इधर देखिए, इसको लाइन कह रहा है कि heating element using nichrome, nichrome wire, tungsten, ये सब इनका मालूम है कैसे बनते हैं ये? हैं? नहीं मालूम, हमको भी नहीं मालूम। नहीं, हमको नहीं इसलिए मालूम कि केमिस्ट्री हमको आती नहीं, तो हम कहीं लिखे होंगे, ठीक है। हाँ लिखो, मैग्नीन जो होता है वो कॉपर, मैग्नीशियम और निकल से मिलकर बना होता है। कॉन्स्टेंटन जो है वो कॉपर और निकल से मिलकर बना होता है। लिख लीजिए, मैग्नीन जो है सी यू, एम एन और एन आई। नहीं, हमने इसलिए कहीं से चीटिंग करके लिखा, कहीं से मतलब हमको जानकारी मिली तो हमका नोट कर लें। जो मैग्नीन होता है उसमें सी यू, एम एन और एन आई, मालूम है ना ये क्या होता है इंडिकेशंस। और जो कॉन्स्टेंटन होता है वो कॉपर और निकल से मिलकर बना बनता है, सी यू और एन आई, और उसका रेशियो जो भी होता हो वो केमिस्ट्री वाले जाने, इतना थोड़ी आता है हमको। और जो नाइक्रोम होता है उसमें N I, C R, M N और F E, nickel, chromium, M N क्या होता है, मैग्नीशियम, मैग्नीज, हाँ, और एफ ई होता है लोहा, इससे मिलकर बना होता है, ठीक है। अब इसमें हमने कहीं से नोट किया है, ठीक है, हमारे कोई गलत हो तो अपना एक बार चेक कर लीजिएगा, ठीक है। वो तो ऐसे ही वैल्यू आई तो उन्होंने बता दिया, कुछ दो चार चीज़ें हम लिखे रहते हैं। देखो क्या कह रहा है, लिखा है कि heating element using nichrome connected to 230 volt supply, ये 230 वोल्ट सप्लाई से जोड़ दिया गया। तो सप्लाई का मतलब क्या है, बैटरी का ईएमएफ, तो ई कितना दिया हुआ है, 230 वोल्ट सप्लाई से जोड़ दिया गया एक वायर को, ठीक है। Draws an initial current of 3.2 ampere, यानी ये पहले जो करंट वो जो ड्रॉ कर रहा है वो 3.2 एम्पियर है, यानी करंट तो दो हो गई जाकर के, यानी 3.2 एम्पियर इनिशियल करंट है। हमने उसको क्या मान लिया, I one मान लिया। Which settles after few second, तो स्टेडी वैल्यू ऑफ 2.8 एम्पियर। पहले उसने 3.2 एम्पियर करंट ड्रॉ की, ठीक है, और थोड़ी देर बाद देखा एमीटर खिसकते खिसकते फिक्स हो गया किस पर, 2.8 एम्पियर। तो हम समझ गए तार तो चेंज नहीं किया, तो क्या हो गया गड़बड़, तार में जब लगातार करंट फ्लो हुई होगी तो तार का टेम्परेचर बढ़ गया होगा, रेजिस्टेंस चेंज हो गया होगा, इसलिए करंट भी चेंज होकर के कितनी सेटल्ड हो गई है, 2.8 एम्पियर, यानी जो फाइनल करंट हो गई है अब अपने आप सेटल्ड वर्ड यूज किया, यानी कि वो नाइक्रोम वायर में 2.8 बहने लगी, वो मीटर जो था वो 2.8 रीड करने लगा। What is the steady temperature of the heating element, यानी कि फाइनल टेम्परेचर आपसे पूछ रहा है कितना है। स्टेडी का मतलब क्या होता है कि वो टेम्परेचर जिस पे करंट सेटल्ड हुई है, इसका मतलब वो फाइनल टेम्परेचर आपसे पूछ रहा है। और रूम टेम्परेचर दिया है 27 डिग्री सेंटीग्रेड, मतलब जो टी वन है वो 27 डिग्री सेंटीग्रेड है और टी टू आपसे पूछ रहा है।
और टेम्परेचर कोफिशिएंट ऑफ नाइक्रोम दिया हुआ है alpha is equal to one point seven into ten power minus four. Alpha दिया है one point seven into ten power minus four ohm, sorry क्या लिख रहा हूँ, डिग्री सेंटीग्रेड इनवर्स, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को पहले आप दिमाग लगाइए, फिर हम दिमाग लगाते हैं क्या क्या लफड़ा है। भाई देखिए, जिस समय वो आई वन करंट फ्लो कर रहा है, ले रहा है, उसमें उसका कोई रेजिस्टेंस रहा होगा, तो इनिशियल रेजिस्टेंस उसका कितना रहा होगा, initial resistance, initial resistance R one कितना रहा होगा, वी अपान जो करंट वो फ्लो करा रहा है, करंट से हम जान जाते हैं उसका रेजिस्टेंस कितना है, ठीक है। वी बोले तो 230, अच्छा वी ई बोल दो भाई, और आई वन कितना है 3.2, इसको कैलकुलेट करो कितनी वैल्यू आएगी, हमने तो कैलकुलेट कर रखा है, तुम डायरेक्ट लिखे दे रहे हैं 71.875, 71.875। देखिए क्योंकि अल्फा की वैल्यू डेसिमल के काफ़ी डिजिट तक दी हुई है, इसलिए आपको भी यहाँ पर, और एक बात ध्यान रखिएगा, अगर कहीं पर डिवीज़न करने पर एग्जैक्ट आंसर नहीं आ रहा है उसका, तो आप राउंड अप करते हुए ध्यान रखिएगा, जिस डिजिट को आप हटाओगे उसको कैसे इग्नोर करना मालूम है ना। 3 डिजिट तक अगर हमको राउंड अप करना है तो फोर्थ डिजिट, जो फोर्थ प्लेस ऑफ डेसिमल होता है उसको कैसे हटाते हैं, अगर वो 5 से छोटा है तो ऐसे किक करते निकल यहाँ से, और 5 से बड़ा है भाई साहब <laughs> प्लीज थोड़ा हट जाते हैं आप, तो ऐसे नहीं हटेगा ना, क्या हट जाते, तो उसको 1 मान के थर्ड डिजिट में, याद है ना, मालूम है ना। और इसके बाद क्या हुआ कि थोड़ी देर बाद उसका टेम्परेचर चेंज हुआ और करंट कितनी सेट हो गई, 2 पॉइंट, तो उसमें फाइनल रेजिस्टेंस कितना हो गया, final resistance R two is equal to क्या होगा, ई अपान आई टू, ई बोले तो 230 और आई टू बोले तो 2.8, तो इसको जब हमने कैलकुलेट किया तो आ रही है 82.143, 82.143 क्या ओम, ओम, ये आर टू निकल आया। अब अभी हम बता चुके हैं फार्मूला क्या बताया हमने, R two is equal to R one plus R one into alpha into delta T. तो इसमें जब आप क्या वैल्यू आएगी, R two minus R one upon R one into alpha बराबर डेल्टा टी बोले तो T two minus T one, ये नोट कर लिया ना। <coughs> तो जब यहाँ से आप टी टू की वैल्यू निकालेंगे तो आएगा R two minus R one upon R one into alpha plus T one. अब इसको कैलकुलेट कर लेंगे, जो भी वैल्यू आनी होगी वो आ जाएगी। कैलकुलेट करते हुए ध्यान रखिए R two is what, eighty two point one four three minus seventy one point eight seven five upon R one, seventy one point eight seven five into one point seven into ten power minus four.
और प्लस टी वन कितना है, प्लस टी वन है सत्ताईस। इसको कैलकुलेट करोगे तो अपने आप जो आना होगा वो आ जाएगा। मान लिया जाता है इंटरमीडिएट स्टूडेंट आप हैं, आप।